Nirbhaya के गुनहगार मुकेश की एक अर्जी को आज सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया। ऐसे में अभी 20 मार्च को जो फांसी देने के लिए डेथ वारंट जारी हुआ है सुबह साढ़े पाँच बजे का चारों दोषियों को, उस पर कोई रोक नहीं है। चार में से तीन लोगों की शुरू से वकालत करते आए हैं AP Singh, हम उनसे बात करते हैं। आ, सिंह साहब, हमने सुना कि आप सुप्रीम कोर्ट से भी न्याय नहीं मिला तो आप लोग इंटरनेशनल कोर्ट चले गए हैं।
हाँ, international court of justice Hague Netherland में पिटीशन फाइल हुई है, यूनाइटेड नेशंस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में पिटीशन फाइल हुई है और उसमें जो एन जी ओज़ हैं, जो एन आर आईज़ हैं, जो विदेशों में रह रहे हैं, देश के थे, उन्हें दिख रहा है, वो देख रहे हैं, वो अपने देश से प्यार करते हैं, भारत से सम्मान करते हैं, भारत के संविधान का सम्मान करना चाहते हैं, वसुधैव कुटुम्बकम को जिंदा रखना चाहते हैं। तब उन्होंने इस बात पर पिटीशन फाइल की कि जब पवन के जुवेनाइल के डॉक्यूमेंट हैं, साढ़े सोलह साल का घटना के समय था और जुवेनाइल डॉक्यूमेंट को गलत नहीं माना, कोई एफ आई आर नहीं दर्ज की ना स्कूल और, और परिवार वालों के खिलाफ, और वेरीफाई भी दिल्ली पुलिस कर चुकी, तो क्यों नहीं मान रहे आप जुवेनाइल?
कौ-, कौन, कौन सा एनजीओ है जिसने याचिका की है?
कई एनजीओ हैं, कनाडा के एनजीओ हैं, साउथ अफ्रीका के एनजीओ हैं, सब ने अपने भेजे हैं, सब पूरे भेजे, भेजे हैं कि आप यहाँ दीजिए और यहाँ भी दीजिए और वहाँ भी दीजिए और हम भी वहाँ से भेज रहे हैं। और उन्होंने रिकॉर्ड मांगा है, उन्होंने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के माध्यम से इस पूरे केस का रिकॉर्ड मंगवाया है वहाँ। आईसी
क्या इन चारों लोगों का परिवार भी गया है वहाँ?
नहीं, परिवार गया नहीं, परिवार वालों ने यहाँ से भेजा है, परिवार वालों ने यहाँ से प्रोसीडिंग किया है, यहाँ का जो दूतावास है शांति पथ पर, वहाँ से प्रोसीडिंग सारी कराई है और उन्होंने उसको भेजा है।
अच्छा, एक बात बताइए, इंटरनेशनल कोर्ट जो है वो दो देशों के बीच अगर किसी आपराधिक मामले में कोई विवाद होता है या किसी भी तरह का कोई विवाद होता है अंतर्राष्ट्रीय, उसके लिए वहाँ पर जो है विचार किया जाता है। जैसे कि कुलभूषण जाधव का मामला पाकिस्तान का है तो भारत वहाँ पर लेकर गया कि पाकिस्तान में नाइंसाफ़ी हो रही है। भारत के किसी मामले को जो आंतरिक मामला है उसको क्या उसमें इंटरनेशनल कोर्ट दखल दे सकता है?
भारत, भारत का यांत्रिक मामला नहीं, भारत ही एक ऐसा देश है दुनिया में जहां के लोग पूरी दुनिया में हैं, हर कोने कोने में हैं। और जब आपको याद होगा बीबीसी लंदन की फिल्म बनाई थी, डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई थी, नेशनल वुमेन डे पर रिलीज़ की थी, तो भारत ने उसको बंद कर दिया। वो फिल्म विदेशों में चली, वहाँ सारा सर्कुलेट, सर्कुलेशन हुआ। वो तो ये फैक्ट है कि जब ये देश का केस नहीं रह गया है, आपने मीडिया के द्वारा, मीडिया ट्रायल ने, पब्लिक प्रेशर ने पूरी दुनिया का इसे केस बना दिया, पूरी दुनिया देख रही है, पूरी दुनिया की भावनाएं आहत हो रही। अब जब फैक्ट है, जब विनय और पवन का वहाँ वीडियो रिकॉर्डिंग, मोबाइल फ़ोन, उसकी टाइम, उसकी डेट, उनका लोकेशन, टावर, सब कुछ दिल्ली पुलिस ने वेरीफाई कर लिया। वो साकेत कोर्ट में जमा है, साकेत कोर्ट में जमा है,
देखिए सिंह साहब, सिंह साहब ये, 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 ये तमाम बातें जो हैं, ऐसा नहीं है कि आपने ट्रायल कोर्ट में नहीं कही, हाई कोर्ट में नहीं कही, सुप्रीम कोर्ट में नहीं कही, रिव्यू पिटिशन, क्यूरेटिव पिटिशन, हर जगह ये बातें कही गई हैं, लेकिन आप लोगों का दुर्भाग्य कि ये बातें जो हैं आपकी खारिज होती चली गई।
उनका जवाब नहीं मिला, उनका ऑर्डर में जवाब नहीं दिया गया।
ऐसे में इसको आप लोगों ने आधार बनाया है या आप कह रहे हैं कुछ एनजीओ है जो वहाँ पर गए हैं। सवाल ये है कि 20 मार्च को, आज से चौथा दिन है, जब सुबह साढ़े पाँच बजे फांसी होनी है, इंटरनेशनल कोर्ट कोई रोक नहीं लगा सकता, उसका ऐसा कोई जुरिस्डिक्शन नहीं है।
नहीं, आपकी खबरों से बिल्कुल नहीं रोक लगेगी। आप उसे चलाइए, आप उन्हें कहिए कि ऐसा नहीं करिए, आप मत करना। मीडिया तो सक्षम है, मीडिया तो कुछ भी करा सकती है। मीडिया ट्रायल केस में ये होता है, मीडिया ट्रायल में यही होता है।
नहीं नहीं, मैं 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 ये जानना, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, मैं आपसे मैं आपसे कुछ और जानना चाह रहा हूँ सिंह साहब।
आपने नहीं जानना चाहा, आपने कभी पुलिस से कोर्ट से नहीं पूछा, आपने तो सुनिए, आपने कोर्ट से नहीं पूछा कि जब जुवेनाइल है, साढ़े सोलह साल के डॉक्यूमेंट हैं, तो इसके माँ बाप के खिलाफ एफ I R तो दर्ज कर दो, इस स्कूल की तो जांच कर दो। दिल्ली पुलिस जब वेरीफाई कर चुकी, या तो मान लो या वेरीफाई कर, एक चीज माननी पड़ेगी।
मेरा मेरा सवाल इससे अलग है, मेरा सवाल इससे अलग है। आप ये सब बातें आप लगातार कहते हैं और आप पूरे बुलंदी से उठाते हैं इस, इन बातों को, और आपका कहना है कि ये बातें सही हैं, इनको सुना नहीं जा रहा। अब सवाल ये है कि सही है या गलत है वो तो एक अलग बात है, लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट में कुछ लोग गए हैं, यहाँ पर चार चौथे दिन आज से फांसी होनी है, फांसी पर इंटरनेशनल कोर्ट रोक नहीं लगाएगा। आप पहले भी अलग अलग बातों का हवाला देते रहे हैं, तो क्या इस बार भी आपकी ये कोशिश रहेगी कि इस बात का हवाला देकर या किसी और बात के आधार पर रोक हासिल की जाए?
देखिए, सीआरपीसी के तहत डेथ वारंट जारी हुआ, सीआरपी के सी के तहत हमारा कड़कड़डूमा कोर्ट में जो पवन का सिर फाड़ा गया, चौदह टाँके आए, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल शाहदरा का गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल, उसने मेडिकल किया, एमएलसी की, चौदह टाँके आए, जेल के अंदर मारा गया, सिर फाड़ा गया, सब कुछ हुआ। उसके बाद हमने जब कड़कड़डूमा में हमने through channel commissioner of police को दिया, डीजीपी जेल को दिया, डीजीपी प्रिजन को दिया, चौदह नंबर जेल मंडोली जेल के सुप्रिटेंडेंट को दिया, एसएचओ हर्ष विहार को दिया। जब वहाँ कोई एक्शन नहीं है तो हम सीआरपीसी के तहत कड़कड़डूमा कोर्ट गए। वहाँ कड़कड़डूमा ने हमारे इस केस में आठ अप्रैल डेट दी है और इस आधार पर दी कि हम कन, जो कन्विक्ट है, जेल का अंडर ट्रायल प्रिजनर था, डेथ रो कन, हम इसको बुलाएंगे, शिनाख्त करवाएंगे किसने मारा था और उसका बयान होगा, स्टेटमेंट लेंगे और हम ये करेंगे आठ अप्रैल को। तो ये होगा। जब हमने आर्टिकल 226 के तहत देश की दिल्ली हाई कोर्ट में दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल कर रखी है, जिसमें साफ तौर पे कहा गया है कि मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ, इलेक्शन कमीशन का कोड ऑफ कंडक्ट जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट था वो आचार संहिता लगी हुई थी। उस समय जो दया याचिका विनय की डिसमिस की गई थी मिनिस्टर ऑफ काउंसिल्स की रिजेक्शन की रिकमेंडेशन के बाद, वो गलत हुआ, मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ, वो हमारी पिटीशन। जब 2013 में स्टिंग कर था अभिनंदन पांडे का, पैसे ले ले के बयान दिए, स्टेटमेंट दिए, सब कुछ रोया, दिखावा किया, Nirbhaya के दर्द को बेचने का काम किया, उसका दोस्त भी बना रहा, Nirbhaya के दर्द को बेचता भी रहा, आज विदेश में जाके छुप के बैठा है, आज सामने नहीं है। तो इस पर दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन पेंडिंग है, तो क्या इन पर फैसला नहीं होगा? लेफ्टिनेंट गवर्नर के यहाँ हमारी पिटीशन सीआरपीसी के तहत पेंडिंग है, सीआरपीसी 432, 432 के तहत जो राइट हैं, जो उनके अधिकार हैं, जो संवैधानिक अधिकार हैं, उनके तहत क्या वो संवैधानिक अधिकार आदरणीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब केवल राजनीति से जुड़े हुए लोगों के लिए करेंगे?
ये ये जी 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 आपके आप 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 आपसे मेरा आखिरी सवाल है, मेरा आखिरी सवाल है मेरा, कि ये सब बातें तो ठीक हैं, चलिए आप साफ दिख रहा है कि इन बातों को आप एक आधार बनाना चाहते हैं कि फांसी अभी नहीं हो सकती है, लेकिन सवाल ये है कि आप तो कानूनविद हैं, कानून के जानकार हैं, अभी इस तरह की इच्छा मृत्यु का तो कोई प्रावधान नहीं जैसी चिट्ठी आपने राष्ट्रपति के पास भिजवा दी है।
हमारे लिए भी करें। सीआरपीसी को बंटने मत देना, सीआरपीसी को गरीब और अमीर में मत बंटने देना, सीआरपीसी को मीडिया ट्रायल और पब्लिक केस में मत बंटने देना। अरे इच्छा मृत्यु का तो देश के मामले में राष्ट्रपति हैं, लेकिन वो राष्ट्रपिता की तरह ट्रीट होते हैं। वो हम सब उनकी संतानें हैं, 128 करोड़ 30 करोड़ सब उनसे ही मांगेंगे। वो राष्ट्रपिता के पद पर हैं, संवैधानिक पद पर हैं, इसीलिए उनकी गाड़ी के आगे नंबर नहीं लिखा जाता है। इसीलिए हम जब राष्ट्रपति भवन से निकलते हैं तो सिर माथा रख के नमन करते हैं वहाँ कि हमारी संवैधानिक संस्था है। इसलिए उनसे मांग रहे हैं कि जब आप चार लोगों को ज़िंदगी दे नहीं सकते तो चार लोगों से जुड़े हुए, जो खास जुड़े हुए, उनके माता पिता अनमैरिड बहनें हैं, जो उसकी पवन की बहनें हैं, विनय की बहनें हैं, उनकी शादी होगी नहीं, वो बाद में मरेंगी, आत्महत्या करेंगी, कलंक लगेगा उनके परिवार पे। ऐसा कलंकित ना हो, चार को मार फांसी दे के खुशी मिल रही है, चौदह की चौदह लोग और मांग रहे हैं खुशी। Trial court, Saket court, high court, Patiala house, supreme court, media, party, संगठन, एनजीओ, Nirbhaya की माँ, सबको शांति मिल जाएगी। इन चौदह को भी रिकमेंड करा दो कि ये भी अपना जीवन छोड़ सकते हैं, जीवन दान, मतलब इनकी इच्छा मृत्यु दे दो, मर जाएंगे, खत्म हो जाएगा। फिर उससे आपको एक और फायदा होगा, नहीं तो कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की सीट पर, यह बहुत बड़ी संवैधानिक सीट है, इस पर कोई ना कोई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक दिन ऐसा आएगा, राष्ट्रपति भवन में कोई ऐसा राष्ट्रपति आएगा, गवर्नर हाउस में कोई ऐसा गवर्नर आएगा जो इस केस को रीओपन कराएगा, सीबीआई जांच कराएगा। और आज जिन पुलिस अधिकारियों की डिपार्टमेंटल इंक्वायरी चल रही है, जो सच्चे थे उन्हें झूठा बनाया जा रहा है, उनका भी फैसला होगा, इस केस का भी फैसला होगा। लेकिन अगर आप इस सारे सिस्टम से बचना चाहते हैं तो इन चौदह को भी इच्छा मृत्यु दिला दो, मीडिया भी रिकमेंड करे और सब काम हो जाएगा अच्छा सा।
तो AP Singh जो लगातार कोई ना कोई प्रयास करते रहे हैं चार दोषियों को बचाने का, उनकी फांसी को रुकवाने का, आ, उनका ये कहना है कि परिवार को भी इच्छा मृत्यु दे देनी चाहिए। हालांकि कानून में ना तो कोई ऐसा प्रावधान है, ना राष्ट्रपति इसको एंटरटेन भी करेंगे। दूसरी बात जो इनसे बातें करते हुए जो समझ में आई, एक तो कह रहे हैं कि इंटरनेशनल कोर्ट में कुछ लोग चले गए हैं और तरह तरह की जो अर्जियां इधर उधर डाल रखी हैं मुकेश, पवन, विनय ने, अक्षय की अभी कोई अर्जी नहीं है, उसका ये हवाला दे रहे हैं। और ऐसा लगता है कि इनकी कोशिश रहेगी कि 20 मार्च को जो फांसी का समय तय किया गया है उस पर एक बार फिर से रोक हासिल कर सकें। ये कोशिश ये करेंगे, साफ तौर पर इशारा AP Singh हमें दे रहे हैं इस बातचीत में। Nipun Sehgal, ABP news, Delhi.
ABP news आपको रखे आगे।